जय श्री राम, जय हनुमान। आज की अयोध्या कांड कथा कुछ इस प्रकार है। फिर हुनि साधु प्रभहि पहुँचाई, सचिव सहित रथ देख से आई। मंत्री बिकल बिलोकिन साधु, कहीं न जाए जस भयउ विसाधु। प्रभु श्री रामचंद्र जी को पहुंचाकर जब निषाद राज लौटा, तब आकर उसने रथ को मंत्री सहित देखा। मंत्री को व्याकुल देखकर निषाद को जैसा दुख हुआ, वह कहा नहीं जा सकता। राम राम सिए लखन पुकारी, पर उधर नितल व्याकुल भारी। देखी दक्षिणे दिस है नाही, जनु बिनु पंख बिहग अकुलाही। निषाद को अकेले आया देखकर सुमंत्र हा राम हा राम, हा सीते, हा लक्ष्मण पुकारते हुए बहुत ही व्याकुल होकर धरती पर गिर पड़े। घोड़े दक्षिण दिशा की ओर देख देख कर हिनहिनाते हैं, मानो बिना पंख के पक्षी व्याकुल हो रहे हों। नहीं तृण चरहि न पियहि जलु, मोचहि लोचन बारी। व्याकुल भय निषाद सब, रघुबर बाजी निहारी। वे ना तो घास चरते हैं, ना पानी पीते हैं, केवल आँखों से जल बहा रहे हैं। श्री रामचंद्र जी के घोड़ों को इस दशा में देखकर सब निषाद व्याकुल हो गए। धरि धीरजु तब कहा निषादु, अब सुमंत्र परिहरहु बिसादु। तुम पंडित परमार्थ ज्ञाता, धरहु धीर लखि विमुख विधाता। तब धीरज धरकर निषाद राज कहने लगा, हे सुमंत्र जी, अब विषाद को छोड़िए। आप पंडित और परमार्थ के जानने वाले हैं। विधाता को प्रतिकूल जानकर धैर्य धारण कीजिए। विविध कथा कही कही मृदुबानी, रथ बैठा रहूँ बर बस आनी। शोक शिथिल रथ सकई नहा की, रघुबर बिरहे पीरे उर बाकी।
कोमल वाणी से भांति भांति की कथाएँ कहकर निषाद ने ज़बरदस्ती लाकर सुमंत को रथ पर बैठाया। परंतु शोक के मारे वे इतने शिथिल हो गए हैं कि रथ को हाँक नहीं सकते। उनके हृदय में श्री रामचंद्र जी के विरह की बड़ी ही तीव्र वेदना है। चर फराही मग चलहि न घोरे, बन मृग मन हुआ निरथ जोरे। अड़ुक परही फिर हे रही पीछे, राम वियोगी बिकल दुख तीछे। घोड़े तड़फड़ाते हैं और रास्ते पर नहीं चलते, मानो जंगली पशु लाकर रथ में जोत दिए गए हों। वे श्री रामचंद्र जी के वियोगी घोड़े कभी ठोकर खाकर गिर पड़ते हैं तो कभी घूमकर पीछे की ओर देखने लगते हैं। वे तीक्ष्ण दुख से व्याकुल हैं। जो कहे राम लखनु बैदेही, हिंकर हिंकर हिते रहते ही। बाज भी रहे गति कही कि में जाती, बिनु मनि फनिक बिकल जही भाती। जो कोई राम लक्ष्मण का जानकी का नाम ले लेता है, घोड़े हिन हिनाकर उसकी ओर प्यार से देखने लगते हैं। घोड़ों की विरह दशा कैसे कही जा सकती है? वे ऐसे व्याकुल हैं जैसे मणि के बिना श्याम व्याकुल होता है। भयो निषादु विषाद बस, देखत सचिव तुरंग। बोल सुसेवक चार तब, दिए सारथी संग। मंत्री और घोड़ों की यह दशा देखकर निषाद राज विषाद के वश हो गया। तब उसने अपने चार उत्तम सेवक बुलाकर सारथी के साथ कर दिए। जय श्री राम, जय हनुमान। आज की अयोध्या कांड कथा में बस इतना ही। हर हर महादेव।